Hello Dosto, फिर से स्वागत है इस नए Video Lecture में। आज की इस Video Lecture में हम लोग बात करने वाले हैं pal receiver का ब्लॉक डायग्राम के बारे में। ठीक है, pal receiver आपके सिलेबस में दिया है, हो सकता है एग्जाम में पूछ ले, तो इसको कवर करना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक है pal receiver जो है। तो मैंने कई लोगों का कमेंट आ रहा था सर pal receiver के बारे में समझाइए, तो मैंने अभी तक वीडियो इसका नहीं बनाया था क्योंकि मैंने अभी कवर नहीं किया था कलर टेलीविज़न। अब मैंने अब कलर टेलीविज़न को कवर कर चुका हूँ। ठीक है, जो कलर टेलीविज़न है उसका रिसीवर और उसका ट्रांसमीटर का जो ब्लॉक डायग्राम है उसको अच्छे से मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। तो इसके बाद आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा pal receiver. ठीक है, तो बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा था सर pal receiver पर वीडियो बनाइए, तो यह वीडियो उन्हीं लोगों के लिए है जो pal receiver पढ़ना चाहते हैं और बहुत अच्छे तरीके से समझना चाहते हैं, क्योंकि जो बुक में इसका फिगर दिया है pal receiver का वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स दिया है, उसको समझना थोड़ा सा कठिन है और एग्जाम में बनाना भी कठिन हो जाएगा। लेकिन जो मैं आपके लिए फिगर लेके आया हूँ वो बहुत ही ईजी है। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि जो pal receiver है उसमें कौन-कौन सा ब्लॉक होता है। तो जो इसमें फर्स्ट ब्लॉक होता है वो ट्यूनर का होता है, और यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि जो कोई भी रिसीवर होगा वहाँ पे आपका एक रिसीविंग एंटीना ज़रूर लगा होगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपका रिसीविंग एंटीना है, यहाँ पे आपका ट्यूनर है और यहाँ पे I F stage है। I F stage मतलब इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी स्टेज। फिर यहाँ पे इंटर कैरियर फ्रीक्वेंसी डिटेक्टर है, फिर यहाँ पे आपका इंटर कैरियर एम्पलीफायर है, फिर यहाँ पे एफ एम डी मॉड्यूलेटर है, यहाँ पे आपका ऑडियो एम्पलीफायर है, यहाँ पे लाउड स्पीकर है। ठीक है, तो यहाँ का जो पूरा ये वाला सेक्शन है आपका, इसको क्या बोलते हैं, ऑडियो सेक्शन बोलते हैं। ठीक है, इस तरह से आप शो भी कर सकते हैं, ये पूरा आपका ऑडियो सेक्शन है, क्योंकि हम लोग जो जब भी कलर, क्योंकि जो pal receiver है एक प्रकार का स्टैंडर्ड है। ठीक है, जो पाल सिस्टम होता है एक प्रकार का कलर स्टैंडर्ड होता है। तो pal receiver कहाँ पे होता है, कलर टेलीविज़न में ही होगा, मोनोक्रोम टीवी ट्रांसमीटर में इसका यूज़ नहीं होगा, क्योंकि जो पाल सिस्टम होता है वो बनाया गया था कलर टेलीविज़न के लिए बनाया गया है। लेकिन जो मोनोक्रोम टीवी होता है वो ब्लैक एंड वाइट होता है, तो इसमें पाल का यूज़ नहीं होता है, सिर्फ कलर टेलीविज़न में पाल का यूज होता है। तो ये आपका आपका हो गया ऑडियो सेक्शन, ठीक है, या फिर साउंड सेक्शन भी बोल सकते हैं। अब हम लोग को देख, देखना है कि इसमें वीडियो सेक्शन कौन सा है और कलर सेक्शन कौन सा है। हम लोग जानते हैं तीन सेक्शन होता है, वीडियो सेक्शन होगा, साउंड सेक्शन होगा, कलर का भी होगा अपना खुद का, क्योंकि कलर टेलीविज़न है। तो वीडियो सेक्शन में क्या होगा, यहाँ पे वीडियो डिटेक्टर होगा, वीडियो प्री एम्पलीफायर होगा, वीडियो पावर एम्पलीफायर होगा और यहाँ पे डीले लाइन होगा। ठीक है, अब डीले लाइन यहाँ पे होता है तो ये वाला जो पूरा सेक्शन है, ठीक है, इतना जो पूरा सेक्शन है इसको क्या बोलते हैं, वीडियो सेक्शन बोलते हैं। अब हम लोग का आता है कलर सेक्शन कौन सा है, तो यहाँ पे जो पूरा सेक्शन दिखाई दे रहा है इसको बोलते हैं कलर सेक्शन। यहाँ पे पाल कलर डिकोडर होता है, फिर यहाँ पे मैट्रिक्स सर्किट होता है, यहाँ पे एडर होता है, फिर यहाँ पे कलर ड्राइवर्स होते हैं, फिर यहाँ पे कलर पिक्चर ट्यूब होता है। तो इतना जो पूरा ये वाला ब्लॉक है इसको क्या बोलते हैं, कलर वाला ब्लॉक, कलर ब्लॉक बोलते हैं, ठीक है, कलर ब्लॉक्स। तो हमने देखा कि तीन पार्ट में इसको डिवाइड करके पढ़ सकते हैं आपका, पहला आपका ऑडियो या साउंड सेक्शन, दूसरा वीडियो सेक्शन, तीसरा कलर सेक्शन। तो अब हम लोग समझते हैं एक एक ब्लॉक को बहुत ईजी तरीके से समझते हैं ताकि आप इसको एग्जाम में अच्छे से डिफाइन कर पाएँ, अच्छे से लिख पाएँ। पहली बात तो इसका जो ब्लॉक डायग्राम हो आपको बनाना ही पड़ेगा, एक दो बार अगर कॉपी बना, बना लेते हैं तो अच्छे से क्लियर हो जाए कि यहाँ पे कौन सा सेक्शन है, यहाँ पे कौन सा सेक्शन है। तो सबसे पहले यहाँ पे होता है आरएफ जो रिसीवर है उसका एंटीना होता है। तो जो भी ट्रांसमीटर होता है, पाल का ट्रांसमीटर, वहाँ का जो ट्रांसमीटर एंटीना होता है वो क्या रेडिएट करता है, आरएफ सिग्नल रेडिएट करता है। आरएफ मतलब रेडियो फ्रिक्वेंसी सिग्नल वहाँ से रेडिएट करता है ट्रांसमीटर से, और इसका जो एंटीना होगा, रिसीवर का जो एंटीना होगा, उस रेडिएट किए गए सिग्नल को डिटेक्ट करेगा, ठीक है, उसको चेंज करने का इलेक्ट्रिकल फॉर्म में। और यहाँ से जो इसका आउटपुट होगा वो आएगा कहाँ पे, ट्यूनर के पास आएगा। हम लोग जानते हैं जो ट्यूनर होता है एक प्रकार का सिलेक्टिव सर्किट होता है, डिजायर फ्रीक्वेंसी को यहाँ पे हम लोग सिलेक्ट करा सकते हैं, बाकी को रिजेक्ट करा सकते हैं। तो जो ट्यूनर होता है वहाँ से हम लोग को मिलता है IF signal, ठीक है। ट्यूनर का जो आउटपुट होता है वहाँ से हम लोग को मिलता है IF, intermediate frequency वाला सिग्नल मिलता है, एक प्रकार का लो सिग्नल होता है, ठीक है। तो इसका जो आउटपुट होगा, जो ट्यूनर का आउटपुट होगा, उसको भेज देंगे हम कहाँ पे, IF stage में भेज देंगे। IF stage में क्या होता है कि कई सारे ब्लॉक होते हैं, जैसे IF amplifier हुआ, IF detector हुआ, इस तरह से, ठीक है। तो IF stage हो गया, इसका जो आउटपुट होगा उसको हम लोग ट्रांसमिट करेंगे कहाँ पे, इंटर कैरियर फ्रीक्वेंसी डिटेक्टर के पास। तो इंटर कैरियर जो फ्रीक्वेंसी होगा यहाँ से डिटेक्ट किया जाएगा, इसका जो आउटपुट होगा चला जाएगा कहाँ पे, आईसी एम्पलीफायर के पास। इंटर कैरियर एम्पलीफायर, यहाँ से जो हम लोग को मिल रहा था सिग्नल, उसके एम्पलीट्यूड को, इसके स्ट्रेंथ को बढ़ा देगा, ठीक है। बढ़ाने के बाद ट्रांसमिट करेगा कहाँ पे, एफएम डी मॉड्यूलेटर के पास। एफएम डी मॉड्यूलेटर करने का मतलब है कि जो भी हम लोग का पाल ट्रांसमीटर है वहाँ पे एफएम मॉड्यूलेट हो रहा होता है, ठीक है, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेट करके सिग्नल हम लोग ट्रांसमिट किए होंगे, तो यहाँ पे इसको सिग्नल को डीमॉड्यूलेट करना होगा, ठीक है। तो इस सिग्नल को डीमॉड्यूलेट करने के लिए हम लोग एफएम डीमॉड्यूलेटर का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे डीमॉड्यूलेट करेंगे जब एफएम सिग्नल को हम लोग, तो यहाँ पे ओरिजिनल सिग्नल मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ से जो ओरिजिनल सिग्नल मिलेगा वो आपका कहाँ पे चला जाएगा, आपका ऑडियो एम्पलीफायर के पास चला जाएगा। ऑडियो एम्पलीफायर करने का मतलब है कि यहाँ से जो भी ऑडियो सेक्शन होगा, ठीक है, जो भी यहाँ पे ऑडियो सेक्शन होगा उससे क्या होगा, ऑडियो एम्पलीफायर करने का मतलब है कि उस ऑडियो के लेवल को, जो यहाँ पे ऑडियो, यहाँ पे जो एफ एम डीमॉड्यूलेटर का आउटपुट था उसके लेवल को, उस सिग्नल के लेवल को या फिर उस सिग्नल के स्ट्रेंथ को बढ़ा करके कहाँ पे दे देगा, लाउड स्पीकर को। तो लाउड स्पीकर क्या करेगा, यहाँ पे जो ऑडियो सिग्नल है, ठीक है, जो ऑडियो सिग्नल है इसको चेंज कर देगा किसमें, साउंड सिग्नल में, ठीक है। ये तो होता है आपका साउंड सेक्शन। अब हम लोग देखते हैं वीडियो सेक्शन। अब यहाँ से जो I F stage है वो इसका जो अगला सिग्नल है वो चला जाता है कहाँ पे, वीडियो डिटेक्टर के पास। वीडियो डिटेक्टर यहाँ पे क्या करता है, वीडियो डिटेक्टर कह सकते हैं, वीडियो डीमॉड्यूलेटर कह सकते हैं। तो यहाँ पे वीडियो डीमॉड्यूलेट होगा, ठीक है, यहाँ से वीडियो डीमॉड्यूलेट होगा, वो ओरिजिनल फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर यहाँ पे वीडियो प्री एम्पलीफायर है, वीडियो जो, जो भी सिग्नल यहाँ से मिल रहा था उसको एम्पलीफाई करेगा और चला जाएगा कहाँ पे, वीडियो पावर एम्पलीफायर। तो जो, जो वीडियो सिग्नल है उसके रेंज के जो होगा, ठीक है, जो वीडियो सिग्नल है उसके पावर को एम्पलीफाई करेगा, ठीक है। यहाँ से जो वीडियो है उसके पावर को एम्पलीफाई करेगा और then अगला जो इसका जो आउटपुट होगा वो भेज देगा आपका डीले लाइन के पास। तो हम लोग जानते हैं कि इसमें डीले लाइन भी यूज होता है जो कि चौंसठ लाइन के होता है, सिक्सटी फोर लाइन होती है इसमें यूज होता है, सिंक्रोनाइज करने के लिए इसका यूज होता है डीले। हम लोग को मिला रिजल्टेंट मिल गया, ठीक है। यहाँ से जो आउटपुट मिला वो वाई सिग्नल मिला, मतलब रिजल्टेंट। इसमें क्या है, जो रिजल्टेंट मिला इसको वाई जो है उसमें हम लोग भेज दिए एडर में। अब हम लोग देखते हैं जो कलर सिग्नल है, यहाँ से क्या होगा कि जो कलर सिग्नल होगा वो पाल कलर डिकोडर के पास आएगा और यहाँ से जो PAL standard TV standard होता है उसमें क्या होता है, दो वेटेड सिग्नल होता है, यू और वी। तो यहाँ से डिकोड हो जाएगा, क्या मिल जाएगा हम लोग को, यू और वी सिग्नल मिल जाएगा, ठीक है। कलर सिग्नल से जो कलर डिफरेंस सिग्नल है उनसे हम लोग को क्या मिल जाएगा, यू और वी सिग्नल मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से डिकोड होगा यू और वी सिग्नल, क्योंकि यहाँ पे हम लोग वीडियो प्री एम्पलीफायर के से हम लोग मिल रहा था, इसका जो आउटपुट था हम लोग दे रहे थे पाल कलर रिसीवर डिकोडर के पास। यहाँ से हम लोग को वेटेड सिग्नल मिल जाएगा यू और वी। इसके बाद यू और वी को हम लोग भेजते हैं एक मैट्रिक्स सर्किट के पास, और यहाँ से मैट्रिक्स सर्किट क्या करता है हम लोगों को जो भी कलर डिफरेंस सिग्नल है उसको प्रोड्यूस कर देता है, ठीक है। R minus Y, G minus Y, B minus Y, इस तरह से तीनों हम लोग को जो डिफरेंस सिग्नल है वहाँ से मिल जाता है मैट्रिक्स सर्किट के आउटपुट से। और इन्हीं तीनों कलर को हम लोग भेज देते हैं एडर के पास। एडर से क्या होता है कि इन तीनों जो डिफरेंस सिग्नल है उसको कलर ड्राइव्स के पास भेजता है और अलग-अलग कलर में, मतलब यहाँ पे मान लेते हैं रेड हो जाएगा, या आपका ग्रीन हो जाएगा, या आपका ब्लू हो जाएगा, इस तरह से तीनों डिफरेंट जो सिग्नल हैं उनमें जो भी कलर है उसको डिफाइन कर देगा और भेज देगा कहाँ पे, यहाँ पे भेज देगा कलर पिक्चर ट्यूब के पास। लेकिन यहाँ पे जो सिग्नल था वो आपका इलेक्ट्रिकल फॉर्म में था अभी, और जो पिक्चर ट्यूब रहेगा आपका वो आपका क्या हो जाएगा, इस इलेक्ट्रिकल सिग्नल को चेंज कर देगा लाइट सिग्नल में, ठीक है।
तो यहाँ पे यही होता है इसका pal receiver का ब्लॉक डायग्राम। यहाँ पे क्या है कि आप वीडियो डिटेक्टर से एक एजीसी लगा सकते हैं, यहाँ पे ट्यूनर और IF stage से कनेक्ट कर सकते हैं एजीसी। अगर आप चाहें तो कनेक्ट भी कर सकते हैं, अगर नहीं कनेक्ट करेंगे तब भी आपका सही रहेगा ब्लॉक डायग्राम। एजीसी क्या होता है, ऑटोमेटिक गेन कंट्रोल होता है, गेन को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे यूज होता है। और जो डिफ्लेक्शन सर्किट होता है नीचे, कैमरा पिक्चर ट्यूब और फिर वीडियो एम्पलीफायर और पाल डिकोडर को एक दूसरे से कनेक्ट करने के लिए डिफ्लेक्शन सर्किट लगा होता है। अगर आपको याद है तो भी इसको लिख सकते हैं, अगर नहीं याद आ रहा है एग्जाम में तो नहीं लिखेंगे इसको तब भी काम चलेगा, लेकिन इतना जो पूरा ब्लॉक है इसको आपको बनाना ही पड़ेगा। तो उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो लेक्चर आपको अच्छे से समझ में आया होगा कि pal receiver का ब्लॉक डायग्राम कैसे होता है, जो pal receiver होता है कैसे वर्क करता है, इसको भी आप अच्छे से क्लियर कर पाए होंगे। ठीक है, तो वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह का वीडियो लेक्चर आगे भी आता रहेगा। तो हमारा कोशिश यही है कि आपको कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स में नंबर मैक्सिमम से मैक्सिमम दिला सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, क्योंकि एग्जाम आने वाला है। जय हिंद।